हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पटेल इंजीनियरिंग लिमिटेड पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में आपको आज थोड़ा पॉजिटिव माहौल देखने को मिल रहा है। अब ये पॉजिटिव माहौल कहाँ तक देखने को मिलेगा, क्या कुछ इसकी अपडेट है और क्या कुछ इसके सपोर्ट और टारगेट रहने वाले, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखो, कल गिरावट आपको देखने को मिली थी कि भाई एमडी की जो डेथ हो गई थी, लेकिन अब उस पोस्ट पर उनकी वाइफ को बैठा दिया जाएगा। उसको लेके गिरावट तो आपको देखने को मिली थी, लेकिन मार्केट ने फिर थोड़ी सी रिकवरी दिखाई है। लेकिन ये रिकवरी कहाँ तक आपको देखने को मिलेगी, पहले कुछ पॉइंट हम समझ लेते हैं। देखो, यहाँ पे जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो प्लेस्ड है, ठीक है। वैसे फंडामेंटल ठीक है, कंपनी के खराब इतने नहीं है, जैसे स्मॉल कैप है उसके अकॉर्डिंग भाई ठीक है, फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट के लायक है। आप भाई देखो, कोई ऐसी न्यूज आ जाए जिसके बेस पे गिरावट देखने को मिल जाए, वो हम कुछ कह नहीं सकते। हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए आप थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिए, अच्छा स्टॉक है, अच्छे रिटर्न दे सकता है। और साथ ही में एक चीज़ पे आप फोकस जरूर रखना, जो कि है बजट। अगर बजट में अच्छी अनाउंसमेंट हो गई ना भाई इस सेक्टर से रिलेटेड, तो स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी भी देखने को मिल सकती है। उस चीज़ के लिए भाई क्या कुछ अनाउंसमेंट होती है, ये किस सेक्टर के लिए अच्छी अनाउंसमेंट है, किस सेक्टर के लिए नहीं है, वो जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हम आपको अपडेट कर देंगे, तो अपडेट जानने के लिए चैनल पे बने रहिए। यहाँ पे अगर तेज़ी देखने को मिली तो टारगेट क्या रहेगा, रेजिस्टेंस क्या रहेगा। रेजिस्टेंस यहाँ पे 66.14 का यहाँ पे रेजिस्टेंस रहने वाला है। अगर इसका ब्रेकआउट कर देता है तो सेकंड रहेगा 69.79 का। अगर इसका भी ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर ये 74.48 तक जाता हुआ नजर आ सकता है। अगर भाई गिरावट ही देखने को मिली तो सपोर्ट क्या रहेगा, जो कि भाई कल इसने लो बनाया था वो सपोर्ट रहेगा, पहला सपोर्ट 60.86 का रहेगा। अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो फिर भाई ये 51.51 तक जाता हुआ नजर आ सकता है। और भाई पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग डिक्रीज हुई है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बाकी कोई और ऐसी अपडेट निकल के हमारे सामने आई तो वो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। और बाकी अगर हो सकता है कि भाई आपके पास कोई ऐसी अपडेट हो जो मुझे नहीं पता हो तो आप comment के थ्रू ज़रूर बताना, ताकि आपके थ्रू किसी और को नॉलेज मिले, जो और हमारी ऑडियंस है और उनकी नॉलेज आपको मिले, ताकि आप comment करोगे तो कुछ ऐसे न्यूज़ हो मुझे नहीं भी पता हो, लेकिन आप comment करके बता सकते हो। और इस वीडियो का motive only for education purpose है, मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।